जय श्री krishna, राधे राधे। श्रीमद् भगवद गीता में व्यक्ति के बर्बादी के तीन कारण बताए गए हैं। आज हम आपको यही बताएँगे कि कैसे इन तीन कारणों पर विजय प्राप्त करके आप अपनी बर्बादी रोक सकते हैं। आप हमेशा आगे बढ़ते रहेंगे और आप पीछे मुड़कर कभी नहीं देखेंगे। तो आखिर भगवत गीता में ऐसा क्या लिखा है जो व्यक्ति अगर उन तीन बातों पर अमल करे तो व्यक्ति हमेशा सफल ही होता है। सबसे पहले तो आज हम आपको एक छोटी सी कहानी बताना चाहेंगे। इस कहानी में ही सारा सार छिपा हुआ है। कहानी कुछ इस तरह से है। पुराने समय की बात है, एक लड़के का जन्म एक बहुत ही अमीर घर में होता है, लेकिन परंपरा के अनुसार छोटी उम्र में ही उस लड़के को पढ़ाई के लिए, ज्ञान की प्राप्ति के लिए गुरुकुल में भेज दिया जाता है। अब चूँकि लड़का बहुत बुद्धिमान था, उसने सभी वेद ग्रंथों का अध्ययन अच्छे से किया, लेकिन कुछ प्राकृतिक घटनाएँ ऐसी घटी कि माता-पिता के साथ पूरा परिवार भी समाप्त हो गया। अब उस लड़के के पास राजपाट भी नहीं था, अमीरियत भी नहीं था। तब उस लड़के ने शिक्षा समाप्ति के बाद यह प्रण लिया कि वह अपना पूरा जीवन लोगों की भलाई के लिए कार्य करने में बिताएगा और संन्यास लेकर ध्यान लगाने के लिए हिमालय पर चला गया। अब जीवन से वो बहुत खुश था, क्योंकि हिमालय से वो बौद्धिक विकास कर वापस लौट कर आने के बाद अन्य लोग उसके पास शिक्षा लेने के लिए आया करते। संन्यासी बना वो लड़का बहुत प्रसन्न रहने लगा, लोगों की समस्याओं का समाधान किया करता था। धीरे धीरे उसकी प्रसिद्धि बढ़ती चली गई। जहाँ पर संन्यासी रहता था वहाँ पर राजा बहुत क्रूर और कठोर हृदय वाला था। वहाँ के राजा को जब यह बात पता चली तो उसने सोचा कि चलो इस संन्यासी से मिलाते हैं, और संन्यासी से मिलकर राजा इतना प्रभावित हुआ कि उसने अच्छाई की राह पर चलने की ठान ली। फिर राजा ने सोचा कि जिस व्यक्ति के साथ कुछ समय बिताने पर ही मेरी ज़िंदगी में इतना बदलाव आ गया और वह यदि मेरे साथ ही रहने लगे तो मेरी ज़िंदगी कितनी बदल जाएगी। अब राजा ने संन्यासी से अपने महल में चलने का अनुरोध किया। संन्यासी पहले तो कहता है, मुझे राजपाट से क्या लेना देना। फिर राजा के हट पर संन्यासी महल आ जाता है राजा के साथ, और संन्यासी को शाही कक्ष में शाही भोजन दिया गया।
तब संन्यासी ने भोजन ग्रहण करने के पश्चात वापस जाने की आज्ञा मांगी। तो राजा अनुरोध करता है कि आप चाहें तो मैं यहाँ बगीचे में आपके लिए कुटिया की व्यवस्था कर सकता हूँ, आप जब तक चाहें आप वहाँ रहें। संन्यासी ने पुनः राजा के अनुरोध को स्वीकार कर लिया। अब राजा ने संन्यासी के लिए कुटिया बनवा दी, एक सेवादार भी रखवा दिया। एक दिन वह सेवादार थोड़ा बीमार हो गया और कुछ दिन नहीं आया। तब संन्यासी को भोजन देने वाला वहाँ कोई नहीं था। ऐसे में एक दिन जब राजा राज, रानी संन्यासी से मिलने पहुँचे तो संन्यासी ने राजा से कहा, तुम कितने गैर जिम्मेदार हो। और साथ में यह भी कहा कि जब जिम्मेदारी नहीं उठा सकते तो जिम्मेदारी क्यों ली भला। राजा ने संन्यासी से क्षमा मांगी और एक बार राजा को राज से पुनः बाहर जाना पड़ा किसी कारणवश। तब राजा ने रानी को निर्देश दिया कि संन्यासी की सभी जरूरतों का आप खुद ध्यान रखना। तब एक बार रानी नहाने गई और संन्यासी के लिए भोजन भिजवाना भूल गई। तब संन्यासी को क्रोध आया और वह खुद ही महल में जा पहुंचा। रानी की अद्भुत सुंदरता को देखकर चकित रह गया। अब संन्यासी रानी की सुंदरता पर मोहित हो गया और बिना कुछ खाए पिए अपनी कुटिया में ही पड़ा रहा। जब राजा वापस आकर संन्यासी से मिलने गए तो राजा ने देखा कि संन्यासी जी बहुत ही कमजोर हो गए हैं। तब संन्यासी ने कहा कि मैं आपकी पत्नी के मोह में पड़ गया हूँ और उसके बिना जिंदा नहीं रह सकता। अब राजा उस संन्यासी को अपने साथ महल में ले आया और तब राजा ने रानी को संन्यासी जी की मदद करने के लिए कहा। रानी समझ गई कि उसे क्या करना है और फिर रानी उस संन्यासी के साथ कुटिया में रहने के लिए आ गई। फिर रानी ने कहा, हमें रहने के लिए घर चाहिए। संन्यासी राजा के पास गया है और राजा ने उसे कर दे दिया। रानी ने फिर संन्यासी से कहा कि क्या आपको पता है आप क्या थे और क्या बन गए हैं? रानी ने कहा, आप एक ज्ञानी थे जिसके कारण राजा आपको आपकी जरूरत की हर वस्तु उपलब्ध कराते थे, लेकिन आज आप अपनी वासना के कारण मेरा गुलाम बन गए हैं। तब संन्यासी को अपनी गलती का एहसास हुआ और फिर संन्यासी कहता है, मैं अभी आपको राजा के पास सौंप कर आता हूँ। तब रानी ने प्रश्न किया, जब उस दिन आपको भोजन नहीं मिला था तो आप क्रोधित हो गए थे, तभी से मैंने आपके व्यवहार में परिवर्तन महसूस किया है।
तब संन्यासी कहता है, जब मैं जंगलों में था, मुझे कई दिनों तक खाना नहीं मिलता था, लेकिन महल में मुझे सुविधाएँ मिली, फिर मुझे इनके प्रति लगाव और मोह उत्पन्न हुआ और फिर इन्हें पाने की लालच भी उत्पन्न हो गई और जब यह नहीं मिले तो क्रोध उत्पन्न हो गया। इसके बाद राजा और रानी से क्षमा मांगकर संन्यासी वापस लौट गया। तो इस कहानी में सार छिपा है व्यक्ति की बर्बादी के कारण। जैसे कि मनुष्य की इच्छा अगर पूरी ना हो तो उसको क्रोध आता है और अगर इच्छा पूरी हो जाए तो लालच बढ़ जाता है। और भगवान श्री कृष्ण श्रीमद् भागवत गीता के अध्याय सोलहवें ग्यारहवें श्लोक में भगवान श्री कृष्ण ने कहा है कि काम, क्रोध और लोभ यह तीनों ही किसी इंसान की बर्बादी के प्रमुख कारण होते हैं। इसलिए हर इंसान को चाहिए कि इन तीन चीज़ों से बचकर रहे। जैसा कि आपने कहानी में जाना कि संन्यासी कैसे विकार में फंस जाता है और एक साधारण मनुष्य हो जाता है। तो अपने विकारों को अपने बस में रखने के लिए हमें ध्यान योगा भी करना चाहिए, मन को शांत रखना चाहिए और हर बात को पहले सोचना चाहिए, उस बात का परिणाम क्या होगा, फिर आगे बढ़ना चाहिए। तो उम्मीद है आपने समझ लिया होगा कि हम आपसे क्या कहना चाहते हैं। तो फिलहाल विदा लेते हैं। हर हर महादेव, धन्यवाद। जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें और हमारे वेबसाइट पर जरूर आइएगा, ग्रैंड धर्मा सन्मार्ग डॉट कॉम। आप गूगल सर्च करें या वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखिएगा। धन्यवाद।